C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छः के लिए द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी की पाठ्यपुस्तक दूर्वा, भाग एक।
दूसरा पाठ, किताब, पृष्ठ संख्या छः से तेरह तक। अब प्रस्तुत है पाठ किताब। इ, म, ल पर बड़ी ई की मात्रा, इ, म, ली, इमली। क क पर छोटी ई की मात्रा, त त पर बड़े आ की मात्रा, ब, की, ता, ब, किताब। ल, ड़, क पर बड़ी ई की मात्रा, लड़की लड़की। बड़ी ई, ख ई ख, ईख। ज ज पर बड़े आ की मात्रा, ल, जाल जाल। न न पर बड़े आ की मात्रा, व, नाव नाव। ब, स बस बस। अब इन वर्णों और शब्दों को पहचानो और मेरे साथ दोहराओ। जाल,
जाल,
लड़की,
लड़की,
बस,
बस,
ईख,
ईख,
इमली,
इमली,
नाव,
नाव,
किताब,
किताब,
ड़,
ड़,
स,
स,
इ,
इ,
ब,
ब,
त,
त,
ज,
ज,
बड़ी ई,
बड़ी ई,
ब।
ब।
सुनो और बोलो। आज,
आज,
जाल,
जाल,
दाल,
दाल,
माल,
माल,
ताला,
ताला,
दाना,
दाना,
बाबा,
बाबा,
मामा,
मामा,
ईख,
ईख,
इकाई,
इकाई,
कील,
कील,
तीर,
तीर,
अनाज,
अनाज,
दवात,
दवात,
बादल,
बादल,
सारस,
सारस,
इमली,
इमली,
Titali,
Titali,
दीवार,
दीवार,
मदारी,
मदारी,
अलमारी,
अलमारी,
तरकारी,
तरकारी,
सरकार,
सरकार,
दरवाज़ा।
दरवाज़ा।
अब इन वर्णों को लिखने का अभ्यास कीजिए। ई, बड़ी ई, ज, ड़, त, द, ब, व, स। यहाँ पर कुछ चित्र दिए गए हैं और साथ ही कुछ शब्द भी दिए गए हैं। आपको इन चित्रों के साथ शब्दों का उचित मिलान करना है। यहाँ पर किताब का चित्र है, Titali का चित्र है, कान का चित्र है, सारस का चित्र है और जाल का चित्र है और शब्द हैं जाल, Titali, कान, किताब, सारस, लड़की। अब आप इन चित्रों के साथ इन शब्दों का मिलान करें। मौखिक पाठ। यहाँ पास में खड़े मोहन और लीला का चित्र है। अब मैं वाक्य बोलूँगा और आप उसे दोहराएँगे। यह कौन है?
यह कौन है?
यह मोहन है।
यह मोहन है।
यह कौन है?
यह कौन है?
यह लीला है।
यह लीला है।
अब यहाँ दूर खड़े सलमा और राजन का चित्र है। मैं वाक्य बोलूँगा और आप उसे दोहराएँगे। वह कौन है?
वह कौन है?
वह सलमा है।
वह सलमा है।
वह कौन है?
वह कौन है?
वह राजन है।
वह राजन है।
दो। अब मैं वाक्य बोलूँगा और आप उसे दोहराएँगे। यह कौन है?
यह कौन है?
यह जीनी है।
यह जीनी है।
वह कौन है?
वह कौन है?
वह रतनलाल है।
वह रतनलाल है।
तीन। भाग क। अब मैं अलग-अलग विद्यार्थियों की ओर संकेत करते हुए प्रश्न पूछता हूँ और आप उसका उत्तर देंगे। अब मैं मीना की ओर संकेत करके प्रश्न पूछता हूँ। यह कौन है?
यह मीना है।
अब मैं जीशान की ओर संकेत करके पूछता हूँ, वह कौन है?
वह ज़ीशान है।
अब मैं लीला की ओर संकेत करके पूछता हूँ, यह कौन है?
यह लीला है।
अब मैं अनिल की ओर संकेत करते हुए प्रश्न पूछता हूँ, वह कौन है?
वह अनिल है।
भाग ख। अब मैं कुछ वस्तुएँ या चित्र दिखाकर प्रश्न पूछता हूँ और आपको उसका उत्तर देना है। मैं अलमारी के बारे में पूछता हूँ, यह क्या है?
यह अलमारी है।
मैं दरवाजे को दिखाकर पूछता हूँ, वह क्या है?
वह दरवाज़ा है।
मैं कलम को दिखाकर पूछता हूँ, यह क्या है?
यह कलम है।
मैं मकान को दिखाकर पूछता हूँ, वह क्या है?
वह मकान है।
चार। अब मैं कलम दिखाकर सवाल पूछूँगा और आप उसका उत्तर देंगे। क्या यह किताब है?
यह किताब नहीं, कलम है।
अब आप इस उत्तर को दोहराएँगे। यह किताब नहीं, कलम है।
यह किताब नहीं, कलम है।
अब मैं दरवाज़ा दिखाते हुए पूछता हूँ, क्या वह दीवार है?
वह दीवार नहीं, दरवाज़ा है।
अब मैं अनार का चित्र दिखाते हुए पूछता हूँ, क्या यह आम है?
यह आम नहीं, अनार है।
अब मैं नाव का चित्र दिखाते हुए पूछता हूँ, क्या यह बस है?
यह बस नहीं, नाव है।
योग्यता विस्तार। छात्र इसी तरह क्रम से दूसरे छात्रों की ओर संकेत करते हुए यह कौन है, वह कौन है, संरचना का अभ्यास करें। जैसे छात्र एक, यह कौन है? छात्र दो, यह मदन है। वह कौन है? छात्र तीन, वह लता है। यह कौन है? छात्र चार, यह राजन है। वह कौन है?
दूर्वा भाग एक। अभी आप सुन रहे थे कक्षा छः के लिए द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कलाकार प्रवीण शर्मा, तिलक राज, राजेश आहूजा और सत्यश्रवा शर्मा। ध्वन्यांकन बटी लैंगलिंगडो तथा निर्माण, निर्देशन व ध्वनि संपादन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T.